Hello everyone, Champaran study point पे एक बार आपका फिर स्वागत है। तो हम कवर कर रहे हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंतर्गत ये लास्ट वीडियो है जिसमें हम मैक्सिको और ये जो भी देश हैं, तो मैक्सिको और जो भी ये देश हैं इनको हम कवर कर रहे हैं। इसके पहले वाली वीडियो में हमने कनाडा और अमेरिका को कवर किया है, जिसके जिसमें कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं जो उद्योगों के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं, उनको हमने कवर किया है। तो फिर देखते हैं मैक्सिको और जो ये बेलीज है, ग्वाटेमाला, होंडुरास, एल सल्वाडोर, निका निकारागुआ, कोस्टा रिका, ये सभी जो देश हैं ये किस लिए जाने जाते हैं, क्या इनकी अवस्थिति है और किस लिए ये प्रसिद्ध हैं, ये सब देखते हैं हम। तो देखिए ये मैक्सिको है, तो मैक्सिको की राजधानी है यहाँ मैक्सिको सिटी, और ये है मैक्सिको की खाड़ी, और ये है प्रशांत महासागर। तो पश्चिम में है प्रशांत महासागर और पूरब में है मैक्सिको की खाड़ी। और मैक्सिको एक ऐसा, मैक्सिको उत्तर अमेरिका महाद्वीप का ऐसा देश है बाकी देशों की तरह जो दोनों ओर से जलीय सीमा बना रहा है, एक तरफ मैक्सिको की खाड़ी से और दूसरी तरफ प्रशांत महासागर से। तो पूरे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में दो ही ऐसे देश हैं जो जलीय सीमा एक ही तरफ बनाते हैं, दोनों तरफ नहीं बनाते हैं। एक यहाँ है बेलीज और एक आप यहाँ देख रहे हैं ये है एल सल्वाडोर। यही दो ऐसे देश हैं जो दोनों तरफ सीमा नहीं बना रहे हैं, यानी कि जलीय सीमा दोनों तरफ नहीं बना रहे हैं। बाकी उत्तरी अमेरिका में आप कोई भी देश देखेंगे वो दोनों तरफ जलीय सीमा बनाते हैं। तो देखते हैं मैक्सिको के बारे में। पहला हमने देखा मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी, मैक्सिको शहर। और देखिए ये जो मैक्सिको है यहाँ कृषि के अनुकूल यहाँ की जलवायु तो नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत कम मात्रा में यहाँ कृषि होती है, इसलिए यहाँ कृषि का, कृषि सामग्रियों का यानी खाद्यान्न वस्तुओं का आयात होता है। तो मुख्य रूप से जो यहाँ कृषि उपज है उसमें मक्का है, चावल है, गेहूँ है और गन्ना है। बाकी जो चीज़ें हैं कृषि उपज की वो सभी यहाँ आयात की जाती हैं। और यहाँ समुद्र में मछली पकड़ना भी एक महत्वपूर्ण उद्यम है यहाँ का। और संसार में देखा जाए तो मैक्सिको चांदी, गंधक और फ्लो, फ्लोराइड के लिए प्रमुख उत्पादक के रूप में जाना जाता है। तो ऐसा नहीं है कि मैक्सिको में कृषि के अनुकूल जलवायु नहीं है तो यहाँ खनिज भी नहीं है, खनिज काफ़ी मात्रा में है। तो देख रहे हैं आप चांदी, गंधक और फ्लोराइड यहाँ का मुख्य उत्पादक खनिज है, खनिज उत्पादक है। तो मैक्सिको संसार में चांदी, फ्लोराइड और गंधक के लिए जाना, उत्पादक के लिए जाना जाता है। और जो अन्य खनिज भी यहाँ हैं जैसे कोयला है, सीसा है, जस्ता है, मैग्नीज है, बॉक्साइट और यूरेनियम भी यहाँ उत्पादक के रूप में है।
और हाल के वर्षों में देखा जाए तो मैक्सिको पेट्रोलियम का प्रमुख उत्पादक और निर्यातकर्ता देश बन गया है। और ये जो मैक्सिको शहर है, ये वर्तमान में विश्व के जो सबसे अधिक प्रदूषित शहर हैं उसमें ये शामिल है। तो ये तो कुछ संगठनों का हमने जिक्र किया था पहले वीडियो में, लेकिन मैं बता नहीं पाई थी। जैसे आपने नाम सुना होगा लैटिन अमेरिका, मिडिल अमेरिका और central america. तो ये क्या है और इसमें कौन-कौन से देश आते हैं उनको मैं यहाँ क्लियर कर देती हूँ। तो जो middle america है, तो middle america में जो देश आते हैं, मिडिल, middle america में यहाँ मैक्सिको है और देखिए ये है ग्वाटेमाला, यानी कि मैक्सिको से और जो ये पनामा देश आप देख रहे हैं यहाँ तक जो है ये middle america के देश हैं। तो इसमें देखिए कितने देश हैं, पहला मैक्सिको, दूसरा ग्वाटेमाला, पहला, दूसरा, तीसरा बेलीज, चौथा एल सल्वाडोर, पांचवा होंडुरास, छठा निकारागुआ, सातवां कोस्टा रिका, आठवां पनामा। तो ये जो आठ देश हैं यानी कि मैक्सिको से और पनामा तक, तो ये आठ देश जो हैं वो middle america कहलाते हैं, यानी मध्य अमेरिका है। इसको आप छोड़ दीजिए जो middle america में भी सम्मिलित है। तो मैक्सिको को छोड़कर जो यह ग्वाटेमाला है, ग्वाटेमाला से लेकर ये पनामा तक, और फिर यहाँ जो कैरेबियन आइलैंड आप देखते हैं, अगर आपने यहाँ तो कैरेबियन आइलैंड मेंशन नहीं है इस मैप में, लेकिन आप यदि आइलैंड वाला पार्ट देखना चाहते हैं तो इसी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है वो, जिसमें पूरे द्वीपों को कवर किया गया है। उत्तरी अमेरिका में जितने भी द्वीप हैं, कैरेबियन द्वीपों को सम्मिलित किए हुए उन सभी को कवर किया गया है, उसे आप मेरे प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ एक मैक्सिको को आप हटा दीजिए तो Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama और यहाँ जो भी कैरेबियन देश हैं वो सभी जो है central america कहलाते हैं। तो central america यानी कि केंद्रीय अमेरिका और middle america यानी कि मध्य अमेरिका। तो middle america में हमने आठ देशों को देखा, मैक्सिको से लेकर पनामा तक, और फिर central Asia sorry central America में हमने मैक्सिको को अलग हटा दिया और ग्वाटा ग्वाटेमाला से लेकर पनामा तक, और फिर सारे कैरेबियन आइलैंड जो हैं वो central america के पार्ट हैं। फिर हम सुनते हैं latine america. तो latine america क्या है? तो latine america में फिर हम मैक्सिको को शामिल करेंगे, यानी कि जो मध्य अमेरिका है और प्लस पूरा जो दक्षिण अमेरिका का पार्ट है। दक्षिण अमेरिका अभी हमने कवर नहीं किया है, इसके बाद वाले वीडियो में करेंगे। तो ये जो मैक्सिको है, ये मैक्सिको से लेकर ये Mexico, Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama और पूरा नीचे का जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है वो पूरा शामिल करेंगे तो उसे कहेंगे हम latine america. तो इस तरह हमने जाना मध्य अमेरिका, केंद्रीय अमेरिका और latine america, यानी middle america, central america और latine america को। तो अब देखते हैं हम ग्वाटेमाला, हम मैक्सिको इसके पहले देख चुके हैं, तो अब हम देखते हैं ग्वाटेमाला को। देखिए ये है ग्वाटेमाला। तो ग्वाटेमाला जो है देखिए, ये जो अभी हमने मध्य अमेरिका देखा, उसमें ये तीसरे नंबर का देश है जो सबसे बड़ा है मध्य अमेरिका में। चूँकि मैक्सिको से पनामा तक मध्य अमेरिका है तो इसमें ये तीसरे नंबर का देश है जो सबसे बड़ा है। और इसकी जनसंख्या भी इन सभी राज्यों में सबसे अधिक है। पचास प्रतिशत जनसंख्या यहाँ रेड इंडियन की है। रेड इंडियन नस्ल की जो जनसंख्या है वो यहाँ पचास प्रतिशत है। और इस देश की, जहाँ हमने देखा था मैक्सिको में कृषि उपज नहीं होती है, यानी कृषि के अनुकूल जलवायु नहीं है, वहीं यहाँ देखें ग्वाटेमाला में तो देखिए ये जो मिट्टी है यहाँ की, ये बहुत ही उपजाऊ है कृषि के लिए। तो यहाँ का अगर देखा जाए अर्थ, अर्थव्यवस्था तो ये मुख्य रूप से कृषि पर निर्भर है, जैसे हमारा हमारे भारत की अर्थव्यवस्था है। तो यहाँ कृषि प्रमुख उद्यम है यहाँ की। देखिए फसल में देखा जाए तो कॉफ़ी यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण फसल है। और निर्यात की अन्य जो महत्वपूर्ण वस्तुएँ हैं जो यहाँ से निर्यात की जाती हैं, उसमें जैसे केला है, कपास है, गोंद है, चीनी है, मक्का है, तंबाकू है, फल है और मांस है, जो यहाँ से मुख्य रूप से निर्यात किए जाते हैं। तो इस तरह हमने देखा ग्वाटेमाला को। ग्वाटेमाला के बाद हम देखते हैं ये है बेलीज, जिसकी राजधानी है बेलमोपन, और ग्वाटेमाला की राजधानी थी ग्वाटेमाला। तो ये है बेलमोपन। देखिए बेलीज मध्य अमेरिका का एक गणराज्य है ये बेलीज। पहले इसका नाम ब्रिटिश होंडुरास हुआ करता था। देखिए ये है होंडुरास, तो इसका नाम पहले ब्रिटिश होंडुरास हुआ करता था। देखा जाए तो यहाँ वन वन वाली जो लकड़ियाँ होती हैं, इमारती लकड़ियाँ, उनका निर्यात यहाँ प्रमुख रूप से किया जाता है, क्योंकि यहाँ इमारती लकड़ियों का, इमारती लकड़ियों की प्रमुखता है। और कृषि के रूप में देखा जाए तो चीनी है, संतरा है, चकोतरा जैसे फल मुख्य उत्पादन यहाँ के हैं, कृषि उत्पादन। और यहाँ के वन्य जीवों को देखा जाए तो एक विचित्र जीव जैसे जिसे मेंटी कहते हैं, ये उभय, उभयचर स्तनपायी जीव है मेंटी। और एक प्र, कई प्रकार के रेंगने वाले जीव भी यहाँ पाए जाते हैं बेलीज में। और फिर बेलीज के बाद हम देखते हैं ये है एल सल्वाडोर, जिसकी राजधानी है सैन सल्वाडोर। और देखिए ये एल सल्वाडोर इन उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में एक ऐसा देश है जो मात्र प्रशांत महासागर से सीमा साझा कर रहा है, अपना तट बना रहा है। देखिए ये है एल सल्वाडोर, यानी कि सैन सल्वाडोर इसकी राजधानी है और ये प्रशांत महासागर से सीमा बना रहा है। देखिए ये भी मध्य अमेरिका में अवस्थित है, मैंने बताया था मध्य अमेरिका में आठ देश हैं। और ये प्रमुखता यह बेलीज के तरह ही यह भी एक कृषि प्रधान देश है। और यहाँ की मुख्य फसल बेलीज की तरह यहाँ की मुख्य फसल भी कॉफ़ी है। तो देश के कुल निर्यात में जो निर्यात होता है आधा वो कॉफ़ी का ही होता है। और अन्य फसलों की बात की जाए तो यहाँ जैसे कपास है, मक्का है और चीनी है, यहाँ की अन्य फसल है। मछली पालन का भी यहाँ विकास हो रहा है। देश के निर्यात वस्तुओं में मछलियों का भी महत्वपूर्ण स्थान है यहाँ पे।
तो इस तरह हमने बेलीज और एल सल्वाडोर में आप समानता देख सकते हैं कॉफ़ी के उत्पादन में। कॉफ़ी यहाँ का प्रमुख उत्पादन है और दोनों कृषि प्रधान देश है और दोनों यहाँ से कॉफ़ी का ज़्यादा मात्रा में निर्यात भी होता है। एल सल्वाडोर से तो आधा कृषि का, कृषि निर्यातों में आधा कॉफ़ी का ही निर्यात होता है। और फिर देखिए ये है होंडुरास, सल्वाडोर, ग्वाटेमाला और निकारागुआ, दोनों से, तीनों से सीमा बना रहा है और ये भी दो तरफ वाटर बॉडी से घिरा हुआ है। देखिए यहाँ इधर कैरेबियन सागर और इधर प्रशांत महासागर, थोड़ा सा ही सीमा साझा कर रहा है लेकिन कर रहा है। प्रशांत महासागर से बहुत थोड़ा सा सीमा बना रहा है और इधर ये कैरेबियन सागर से सीमा बना रहा है। तो देखिए होंडुरास है ये और होंडुरास की राजधानी है टेगुसी सिगाल्पा, टेगुसीगाल्पा। तो देखिए यहाँ की जो मुख्य फसल है वो केला है। तो देश के निर्यात में छिहत्तर प्रतिशत भाग इसी का है, यानी केले का है। तो यहाँ से जो मुख्य फसल का निर्यात होता है उसमें छिहत्तर प्रतिशत भाग केले का ही है। और मुख्य फसलों में देखा जाए तो कॉफ़ी है, कपास है, मक्का है, तंबाकू है, इसकी भी प्रमुखता है यहाँ पर। और इमारती लकड़ी बहुत ज़्यादा निर्यात किए जाते हैं यहाँ से, इमारती लकड़ी बहुत ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध है। और पशुपालन भी यहाँ का एक प्रमुख उद्यम है। ये है निकारागुआ, ये मध्य अमेरिका के बीचों बीच अवस्थित है। और जो यहाँ का राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत है वो कृषि ही है। नेशनल इनकम का प्रमुख स्रोत कृषि है यहाँ का भी। सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो कृषि उत्पादन है वो कपास है, कॉफ़ी है और गन्ना है। मुख्य जो उद्योग है यहाँ तो माचिस उद्योग, चमड़ा उद्योग, बियर उद्योग और प्लास्टिक के सामान का जो सामान जो होते हैं उनके उद्योग हैं। और अगर खनिज की बात की जाए तो यहाँ सोना, तांबा, चांदी, सीसा और जस्ता पाया जाता है। और ये सर्वाधिक कम जनसंख्या वाला देश भी है निकारागुआ। निकारागुआ के बाद हम देखते हैं कोस्टारिका। देखिए ये है कोस्टारिका, ये भी दो तरफ जलीय सीमा बना रहा है, प्रशांत महासागर और कैरेबियन सागर। ये है कोस्टारिका और ये भी जो देश है ये कृषि प्रधान देश है। देखिए मध्य अमेरिका में हम जितने भी देश देख रहे हैं उसमें ज़्यादातर हम कृषि प्रधान देश ही देख रहे हैं, एक मैक्सिको को छोड़कर। और देखिए यहाँ की भी जो उपज है, जो महत्वपूर्ण उपज है वो कॉफ़ी ही है। बहुत देशों में हम यहाँ देख चुके हैं मध्य अमेरिका में जो जिसकी प्रमुख उपज कॉफ़ी ही है। तो कॉफ़ी के अलावा जो यहाँ देश, इस देश से जो निर्यात होते हैं जो सामग्रियाँ, उसमें आधा कॉफ़ी का ही भाग होता है।
और निर्यात की जो अन्य वस्तुएँ हैं वो जैसे केला है, कोकोआ, पशु हैं, पशु भी यहाँ से निर्यात किए जाते हैं। और हाल में चीनी भी निर्यात होने लगी है कोस्टारिका से, पहले नहीं हो, हुआ करती थी। और देखिए कोस्टारिका तो कोस्टारिका के बाद में हम देखते हैं पनामा। देखिए ये है पनामा देश और पनामा तक ही है उत्तर अमेरिका महाद्वीप। इसके बाद से शुरू होता है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। तो देखिए ये एक स्थल संधि, अभी तक आपने जल संधि सुना होगा, लेकिन यहाँ ये जो पनामा है एक स्थल संधि के द्वारा जुड़ा हुआ है। ये जो स्थल संधि है इसे अस्थमस की, देखिए ये पतली सी पट्टी है उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच। और यहाँ पे एक प्रसिद्ध नहर भी है जिसे पनामा नहर कहते हैं। और पनामा की राजधानी है पनामा। देखिए यहाँ है पनामा, ये है पनामा राजधानी। और ये जो नहर है वो प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से मिलाता है। यहाँ की मिट्टी बहुत ही उपजाऊ है, जैसे हमने और देशों की और देशों के बारे में देखा था, जैसे निकारागुआ था, कोस्टारिका, और उसके ऊपर मैक्सिको के बाद एल सल्वाडोर, इन सब की मिट्टी जैसे उपजाऊ थी, वैसे ही इनकी पनामा जो देश है इनकी मिट्टी भी बहुत ही उपजाऊ है। लेकिन लगभग आधी भूमि पर ही खेत, आधी भूमि पर खेती होती ही नहीं है। यहाँ की जो मुख्य फसल है वो केला है, कॉफ़ी है और अनाज है। देखिए इन सभी देशों में आप एक समानता देख रहे होंगे, कॉफ़ी बार बार आपको देखने को मिल रहा है, तो इनमें मुख्य फसल में कॉफ़ी की अधिक मात्रा है, अधिक जगह कॉफ़ी का उत्पादन ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। उद्योग मुख्यतः चीनी और मादक पेय पदार्थों पर केंद्रित है। और समुद्री केकड़ा है यहाँ के प्रमुख जीव, समुद्री केकड़ा और झींगे की जाति के जो समुद्री उत्पादन है वो भी यहाँ के प्रसिद्ध हैं। और लकड़ी के रूप में देखा जाए तो लकड़ी विशेष रूप में महोगनी के बड़े भंडार हैं यहाँ पे पनामा में। देखिए ये है पनामा शहर, देश की राजधानी है, जो केंद्रीय अमेरिकी देशों का एकमात्र तटीय स्थित राजधानी है। देखिए ये तट पर स्थित है, प्रशांत महासागर के तट पे। तो इस तरह हमने देखा पनामा को। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में जितने भी उसके स्थल क्षेत्र में जितने भी देश हैं उनको हमने कवर कर लिया है। और जो द्वीपीय देश हैं उनको हमने कैरेबियन आइलैंड में, यानी कि जो हम द्वीपों का जो पार्ट है उसमें हमने कवर कर दिया है। तो इस तरह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का ये पार्ट यहीं पे समाप्त होता है इसी वीडियो के साथ। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे दक्षिणी अमेरिका।